Hi guys, this is Alia Bhatt. You're watching Expose India. Keep watching.
कुशीनगर के तरयासुजान थाना क्षेत्र के रामपुर बंगरा में 29 जून को एक युवक का अपहरण कर हत्या कर दी गई थी। मामले की जानकारी होने पर पुलिस ने अज्ञात लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी थी, जिसके बाद पुलिस और स्वाट टीम ने तीन अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के पूछताछ पर पकड़े गए अभियुक्तों ने बताया कि मृतक के पिता द्वारा हम लोगों को मारने और अपमानित करने का बदला लेने के लिए अपहरण कर उसकी हत्या कर दी। साथ ही आरोपी ने बताया कि हत्या करने के बाद हम लोगों ने मृतक के पिता से फर्जी sim के द्वारा चार लाख की फिरौती की मांग की थी, लेकिन मृतक के पिता द्वारा नहीं दी गई।
फोन कॉल के आधार पर हमारी सर्विलांस टीम और स्वाट टीम और थाने के प्रभारी और वहाँ के सीओ सभी ने मिल करके उसी की तरह कर, करते हुए वो अपराधियों तक पहुँच गए और उनमें से तीन लोग गिरफ्तार किए गए और उन लोगों ने बताया कि इसके जो मृतक हैं, मृतक के पिता ने हम लोगों को इस प्रकरण में अपमानित किया था और उसी का बदला लेने के लिए हम सभी ने इसको मार करके और लाश को गंडक नदी में फेंक दिया है। उस लड़के का मृतक का कपड़ा वो बरामद कर लिया गया है और साथ में ही अपराधियों के पास से उनकी मोटरसाइकिल और घटना में जो गला दबाने के लिए गमछा प्रयोग में लाए थे, उस गमछे की भी बरामदगी कर ली गई है।